हलो फ्रेंद्स तलादाल के कीचेन में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपकी कुरूपाली आज आपको मैं एक जटपट बनने वाला नाश्टा सिखाने वाली हूँ जिसका नाम है चटपटा दही वाला ब्रेड तो सबसे पहले हम लएंगे दही जिसे क थोड़ा सा मिर्शी पावडर, नमक, स्वाद अनुसा और दो टेबल स्पून पानी अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह अच्छे से मिक्स हो गया है तो अभी हम उसमें डालेंगे ब्रेड जिसे मैंने क्यूब में कट कर लिया है अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक यह ब्रेड के टुकड़े दही के मिक्शेर में अच्छे से कोट हो जाए जबी भी आपके घर में एक्स्ट्रा ब्रेड पड़ा हो तो तुरंत आप ये रेसिपी बना सकते हैं तो चलो ये ब्रेड अच्छे से कोट हो गया है अभी जेट पट से तड़का लगा तो सबसे पहले हम एक ब्रॉड नॉन्स्टिक पैन में तेल गरम करेंगे तेल गरम हो गया है तो अभी हम इसमें डालेंगे जीरा और उसे कुट सेकेंड के लिए चटकने देंगे जैसे ही जीरा चटकने लगे उसमें हम डालेंगे हीम करी पत्ता और ग्रेट की आवा अद्रक इसे कुट सेकेंड के लिए भून लेंगे हम अद्रक की बहुत ही में काट लिया है अभी हम इसे लाइट ब्राउन ने तक भून लेंगे देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो गए है और इसे तकरीबन एक से दो मिनिट लगी है और अभी हम इसमें डालेंगे ब्रेड जो हमने दही के साथ मिक्स करके रखा था दही है तो अभी हम थोड़ा सा फ्लेम स्लो कर देंगे और अभी हम इसे ब्रेड को लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे आप ब्रेड को हलके हाथ से हिलाईए ताकि ब्रेड के पीसिस तूटना जाए देखिए हमारे ब्रेड के पीसिस अच्छे से लाइट ब्राउन हो गया है तो चलो गैस बंद करते हैं इसे तकरीबन एक से दो मिनिट लगेगी चलो अभी हम इसे जटपत सव करते हैं तो बस अभी क्या बाकि है उसे सजाना तो हम बारिक कटी हुई धनिया से उसे सजाएं तो हमारा जटपत वाला नास्ता रेडी है तुरंत इसे परोसे और जटपत इसे खाये और इस रेसिपी का आनन लिजे और हमारे शाद आपके कमेंट शेयर किजे दाउनलोड तर्ला दलाल एप और यूर आपल और अंड्रोइड दिवाइस फॉलो अस ऑन फेस्बूक और त जाप और आपके लायेुगन शेयर कमेंट यूर और यूसलनन है अबनी ट्रीघ आपके मेंट आपके कट अूरह आपके लाप दपका करी काम मेंटो अर्क बड की कारवश इसे सभी अरली है।